बच्चों नमस्कार, आओ करें और सीखें भाग संख्या एक सौ इक्कीस में आज हम सीखेंगे गुणज एवं गुणनखंड। तो बच्चों सबसे पहले हम प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न में लिखा हुआ है निम्नलिखित संख्याओं के सभी गुणनखंड लिखिए। बच्चों सबसे पहले हम इन प्रश्नों को हल करने से पहले गुणनखंड के बारे में समझ लेते हैं कि गुणनखंड क्या है। बच्चों किसी भी संख्या का गुणनखंड का आशय यह है कि उस संख्या में कौन कौन सी संख्याओं का भाग चला जाता है, अर्थात वह दी हुई संख्या किस किस संख्या से विभाज्य हो जाती है। अतः बच्चों दी हुई संख्या में जिस जिस संख्या का भाग देते हैं और जिन संख्याओं का पूरा भाग चला जाता है वे सारी संख्याएं उस दी हुई संख्या का गुणनखंड कहलाती हैं। अब बच्चों पहले प्रश्न को हल करते हैं। पहला प्रश्न है छत्तीस के सभी गुणनखंड लिखिए। बच्चों हम देख रहे हैं कि छत्तीस में एक का भाग चला जाता है। इस बात का ध्यान रखें बच्चों कि प्रत्येक संख्या में एक का भाग चला जाएगा। यदि गुणनखंड पूछा जाए तो एक का समस्त संख्याओं में भाग चला जाता है। अब छत्तीस में यदि हम दो का भाग दें तो छत्तीस में दो का भाग पूरी तरह से चला जाता है, आता है इसका गुणनखंड दो भी होगा। इसी प्रकार से छत्तीस में तीन का हम भाग देते हैं तो छत्तीस में तीन का भाग पूरी तरह से चला जाता है, अतः छत्तीस का गुणनखंड तीन भी होगा। इसी प्रकार से चार, छः, नौ, बारह, अठारह और छत्तीस, ये समस्त संख्याएं छत्तीस की गुणनखंड होंगी। एक और महत्वपूर्ण बात बच्चों कि प्रत्येक संख्या में एक का भी भाग चला जाता है और स्वयं जो संख्या दी हुई है उसका भी भाग चला जाता है। जैसे छत्तीस में एक का भी भाग जा रहा है और स्वयं छत्तीस का भी जा रहा है। अतः उत्तर में छत्तीस के गुणनखंड होंगे एक, दो, तीन, चार, छः, नौ, बारह, अठारह और छत्तीस। इसी प्रकार प्रश्न दो में हम चौबीस के गुणनखंड देखते हैं तो इसका उत्तर होगा चौबीस के गुणनखंड बराबर एक, दो, तीन, चार, छः, बारह और चौबीस। अगला प्रश्न पंद्रह के गुणनखंड लिखिए। इसका उत्तर होगा बच्चों एक, पाँच और पंद्रह। इसी प्रकार से बारह के गुणनखंड होंगे एक, दो, तीन, चार, छः और स्वयं बारह। अगली संख्या सात के गुणनखंड एक और सात होंगे। इसी प्रकार से तेईस के गुणनखंड एक और तेईस होगा। अब बच्चों सबसे नीचे प्रश्न लिखा है वह संख्या लिखिए जो ऊपर दिए गए सभी संख्याओं के गुणनखंड के रूप में आती है। बच्चों हमें स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि एक सभी संख्याओं में उभयनिष्ठ दिख रहा है, अतः समस्त संख्याओं में एक गुणनखंड अवश्य आता है। अब बच्चों हम इस भाग के नए प्रश्नों को हल करते हैं। निम्नलिखित संख्याओं के प्रथम पांच गुणज लिखिए। बच्चों पहला प्रश्न है आठ के प्रथम पांच गुणज लिखिए। बच्चों गुणज का अर्थ अपने शब्दों में यह होता है कि उस संख्या का पहाड़ा, अर्थात हम आठ का गुणज लिखेंगे तो आठ एकम आठ पहला गुणज है, आठ दूनी सोलह दूसरा गुणज है, आठ तिया चौबीस तीसरा गुणज है, आठ चौके बत्तीस चौथा गुणज है, आठ पंचे चालीस पांचवा गुणज है। इस प्रकार से हम सारी संख्याओं के गुणज बना सकते हैं। इसी प्रकार से प्रश्न क्रमांक दो दस के गुणज। बच्चों इसका उत्तर आएगा दस एकम दस, दस दूनी बीस, दस तिया तीस, दस चौके चालीस, दस पना पचास। अगला प्रश्न चार के गुणज, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौके सोलह, चार पंचे बीस। अगला प्रश्न बारह के प्रथम पांच गुणज, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, बारह पंचे साठ। अगला प्रश्न नौ के पांच गुणज, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, नौ पना पैंतालीस। इस प्रकार से इन दी हुई संख्याओं के प्रथम पांच गुणज हैं। बच्चों इस प्रकार से हम आगे तक इनके अनंत गुणज बना सकते हैं। बच्चों अगला प्रश्न है, जांच कीजिए और पता लगाइए कि क्या इन गुणजों की सूची कहीं समाप्त होगी। तो बच्चों इसका उत्तर होगा इन गुणजों की सूची समाप्त नहीं होती है, यह अनंत तक जाती है, क्योंकि हम किसी भी संख्या में एक से लेकर अनंत तक गुणा कर सकते हैं, अतः उसके अनंत गुणज प्राप्त होते हैं। बच्चों धन्यवाद, आज इतना ही। अगले वीडियो में हम जल्द मिलेंगे। आपसे अनुरोध है कि आपने यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।